नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल बॉदिवूट पैसेंजर में आज इस वीडियो में हम एक दिर चस्प बात करेंगे आमिर खान और शारुक खान के बारे में जिसे टीवी एड बनाने वाले फेमस जरेक्टर प्रलात ककर ने पताया प्रलात ककर बताते हैं कि उन्हें एक एड वीडियो बनाने के लिए एक्टर की तलाश थी जिसके लिए उन्होंने सबसे पहले आमिर खान को अप्रोच किया तो आमिर खान ने 25 लाक रुपे एड की फीस बताई फिर उस एड के लिए जब शारुखान से बात की गई तो वे सिर्फ 6 लाक रुपे में ही राजी हो गए दरसर शारुखान उस वक्त किराय के मकान में रहते थे उन्हें एक घर खरीद दना था और उस समय उनके पास पैसे कम पड़ रहे थे यही कारण था कि इतने बड़े स्टार होने के बावजूद वे बस 6 लाक रुपे में एक एड करने को राजी थे और अपने घर मननत के लिए पैसे जोड रहे थे अम फीस रखने के बाद भी डाइरेक्टर प्रलाद ककर ने अमीर खान को इस एड के लिए चुना जबकि अमीर खान एड करने को तयार नहीं थे क्योंकि उस समय ये मिसकंसेप्शन था कि एक्टर एड तभी करता है जब उसके फिल्म में नहीं चल रही हो प्रलाद ने अमीर को समझाया फिर वो राजी हो गए जी हाँ दोस्तों ये पेपसी कोल्डिंग का एड था जिसमें अमीर खान के अलावा एश्वेरा, राय बच्चन और महिमा चौदरी भी थे इस एड में एश्वेरिया का चंद सेकेंड का रोड था पर उन कुछ लम्हों में वे काफी फेमस हो गई प्रलात ककर आगे बताते हुए कहते हैं कि उनके पास एक दिन में हजारों फोन कॉल्स केवल ये पूछने के लिए आए थे कि आपके एड में ये नई लड़की कौन है तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएए वीडियो पसंद आए तो इसे जादा से जादा लाइक और शेर कीजिए चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना न भूले धन्यवाद